हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके सुटूप चनल नौलेज नौर में दोस्तो रेलवे ट्रेन में बे टिकट यात्रा करने वाले यात्रियों को पकड़ने के लिए समय समय पर टिकट चेकिंग अभियान चलाते रहती है जिससे यात्रियों के बीच एक दहसत बनी रहे और वह बिना टिकट यात्रा ना करें दोस्तो इसी टिकट चेकिंग अभियान के अंतरगत SECR का बिलासपूर रेलवे डिविजन एक दिन में साड़े 11 लाक रुपे का जुर्माना वसूल कर एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है दोस्तो यहाँ टिकट यात्रियों को पकड़ने के लिए जो ट्रिक अपनाई है उसे जानकर अब चौंक जाएंगे तो चलिए जानते हैं पूरा मामला दोस्तो SECR का बिलासपूर रेल मंडल ने मुख्य वानिजिक प्रबंदक के आदेश पर रेलवे स्टेशन और ट्रेन में टिकट चेकिंग का अभियान चलाया दोस्तो रेलवे के ऐसे टिकट चेकिंग अभियान का उदेश होता है यात्रियों को टिकट लेकर चलने के प्रती जागरूप करना इस अभियान में टीटी की एक टीम बनाई गई जो इस्टेशन पर उतरने वाले प्रतेके आत्रियों के टीकट को चेक करने लगे दोस्तों कई यात्री टीटी से भी चालाग थे जो की बच कर निकल गए लेकिन टीटी की तगड़ी कारवाही के बाद टोटल 2,601 यात्री पकड़े गए जिसमें से 841 यात्री बीना टिकट थे जिनसे 6,96,800 रुपए की वसूली की गई 618 यात्री अनियमी टिकट वाले थे जिनसे 3,2,455 रुपए वसूले गए दोस्तों इसके अलावे बिना बुक किये गए लगेज लेकर यात्रा करने वाले यात्रीयों से 80,000 रुपए वसूले गए दोस्तों इस तरह से एक ही दिन में टोटल 11,5 रुपए की वसूली कर बिलास्पूर के टीटी ने रेलवे में एक रिकॉर्ड कायम कर दिया दोस्तों अधिकारियों के दोरा बताया गया है कि जल्द ही एक बार फिर से इस तरह का अभियान चलाये जाएगा तो अगर आप ट्रेन में यात्रा करते हैं तो कभी भी बीना टीकट यात्रा ना करें इससे रेलवे के साथ साथ आपका भी नुकसान है बाकी रेलवे के इस टीकट चेकिंग अभियान को लेकर आपकी क्या रहा है कॉमेंट करके जरूर बतायेगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और चैनल पे नए है तो शेयर को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजे आज के इस वीडियो सितना ही मिलते है एक नए वीडियो में थेंक्यू फूर वाचिंग फेंड्स